पंजाब में होने वाले विधान समद चुनावों की तयारियों को लेकर बठिंडा डिप्टी कमीशनर घंशयान धोड़ी की ओर से एक प्रेस कॉंफरेंस की गई जुसमें कई अन्य उच अधिकारी शामिल रहे प्रेसवारता के दुरान डिप्टी कमीशनर ने बताया कि चुनावों को लेकर सारी तयारिया मुकंबल हो चुकी हैं हर प्रेकार से सुरक्षा के प्रबंध कर दिये गए हैं और चुनावों को लेकर बाहर से कई टीमों को भी बुलाया गया है जो पूरी तरह अपना सायोग देंगी वीडियो व्यूइंग टीम वीडियो सर्वेलेंस टीम ए सारे पुलिस दे ते सिविल दे ऑफिसर जड़ियागे पहले तो इडेंटिफाइड ने हो इस ताइम नाकाबंदी चालू हो चुकी ए सारे हलके आदे वीच चेकिंग हो रही है वही डीसी ने कहा कि वोटर सूचियों की अंतिम प्रकाशना हो चुकी है और सभी को एक-एक सेट दे दिया गया है और जो नौ तारिक तक और वोटें तयार होनी है उसे भी फ्री आफ कॉस्ट बांट दिया जाएगा सभी अधिकारियों के साथ भी मीटिंग हो चुकी है साथ ही कॉर्परेशन को भी हिदायत दे दी गई है कि जहा कहीं भी सरकारी आइड या सरकारी बोर्ड लगाये हुए मिले उन्हें हटाया जाए और इस पर पाबंदी लगाई जाए ता कि कोई सरकारी आइड या सरकारी वो न लगा पाए। उनने कहा कि दस कंपणियों में से अब तक हमारे पास चार कंपणियां आ चुकी है। कि दुविधा या कोई और गर्बर न हो सके। कुल वोटर तक्रीब नौ लाग पचातर हजार के करीब है। और एक हजार क्यावन पुलिस्टेशन बठिंडा में है। 552 पुलिस्टेशन लुकेशन है। वही सभी वैलिट पेपर पर उमीदवारों की फोटो होगी। आठ हजार मुलाजिमों की ड्यूटी दाई सॉफ्ट्रे में की गई है। जिनकी पकी ड्यूटी बाद में लगेगी ताकि चुनाओं में किसी तरह की दिक्कत ना है। या फिर उते वेब कास्टिंग या फिर पेरा मिलिटरी फोर जरूर लगे हो।